Hello everyone, welcome to my YouTube channel Sunita Srivastava Gyanshala. और बच्चों, आज मैं अपनी साइंस की क्लास में दैनिक जीवन में विज्ञान, जिसका एक खंड हम लोगों ने पढ़ चुके हैं, पहला वाला, और आज हम लोग पढ़ेंगे उसका दूसरा भाग। बच्चों, पहले हम पढ़ चुके हैं कि जो दैनिक जीवन में विज्ञान ने हमें क्या-क्या दिया है। जब हमारे मन में कोई प्रश्न उठता है तो उस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए हमारे अंदर बहुत सारी बातें जो होती बातें जो होती है वो निकल कर आती हैं कि ये कैसे हुआ, कब हुआ। तो उसी से संबंधित कि कैसे हमारे अंदर प्रश्न जगता है, फिर कैसे हम उसको ढूंढते हैं उसका आंसर, और कैसे वैज्ञानिक विधि से विभिन्न चरणों के माध्यम से हम उसका आंसर जानते हैं। और उसके बाद ही तुरंत ही अब हमारे मन में जब ये बात आती है तो विज्ञान ने हमें कौन-कौन सी चीज़ें दी हैं, कैसे हम पहले रहते थे, कैसे हम आज रहने लगे हैं, कौन-कौन सी सुविधाओं का हम लाभ उठा रहे हैं। तो बच्चों, आइए आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी पहले परंपरागत वस्तुएं थी और कौन-कौन सी आज ऐसी वस्तुएं आ गई हैं जिनका हम लोग प्रयोग अपने दैनिक जीवन में करते हैं। और फिर विज्ञान की तरक्की के बाद कौन-कौन सी ऐसी हानियां भी हुई हैं जो हमारे लिए नुकसानदेह हैं। तो बच्चों, आइए हम लोग पढ़ते हैं इसी चीज को। यहाँ पर देखिए बच्चों, सबसे पहले परंपरागत एवं वर्तमान परिप्रेक्ष्य में विभिन्न क्षेत्रों में विज्ञान की भूमिका, यानी विज्ञान की विभिन्न क्षेत्रों में क्या-क्या भूमिका रही है। इसके अंतर्गत सबसे पहले नंबर वन पर है भोजन। यानी पहले जब हम परंपरागत तरीके में देखें तो पहले जो हम भोजन बनाते थे उसमें हमें मिट्टी का चूल्हा यूज करते थे। देखिए यहाँ पर मिट्टी का चूल्हा यूज किया जा रहा है, मिट्टी के बर्तन है या धातुओं के बर्तन हुआ करते थे। लेकिन आजकल हम देखते हैं कि मिट्टी का चूल्हा तो ना के बराबर ही जलता है। आज हम गैस पर खाना बनाते हैं, हम मिट्टी के बर्तनों में नहीं, स्टेनलेस स्टील का इस्तेमाल करते हैं, साथ ही इंडक्शन चूल्हा का इस्तेमाल करते हैं, ओवन हमारे पास होता है सोलर कुकर के द्वारा। तो ये सारी जो तकनीकियां हैं जो है विज्ञान के माध्यम से ही हमें प्राप्त हुई हैं। दूसरी तरीके से हम देखते हैं बच्चों की कृषि, कि कृषि में क्या-क्या हमें हमने तरक्की की है। पहले हल बैल से हम देखिए खेतों को जोतते हुए जोतते थे, गोबर की खाद डालते थे, लेकिन आज हम लोग ट्रैक्टर के द्वारा करते हैं काम, और ट्यूबवेल है, नहरों से सिंचाई कर सकते हैं। अब हमें ये नहीं कि पानी बरसेगा तभी सिंचाई होगी, हम ट्यूबवेल के माध्यम से, नहरों के माध्यम से अपने खेतों में सिंचाई कर लेते हैं, रासायनिक उर्वरक डालते हैं, उन्नत बीजों का प्रयोग करते हैं और कीटनाशक दवाओं का प्रयोग कर सकते हैं। इसलिए अब हम क्या करते हैं, अब हमारे में क्या हो गया वैज्ञानिक तकनीकों के माध्यम से कि हम कम क्षेत्रफल में भी बहुत सारा अनाज पैदा कर लेते हैं। इसी के साथ यहाँ पर देखिए बच्चों, यातायात के क्षेत्र में, यातायात के क्षेत्र में पहले हम लोग बैलगाड़ी जल यूज करते थे, तांगा यूज करते थे, ऊंट पर सवारी करते थे, खच्चर होते थे। लेकिन आजकल देखिए बच्चों, हमारे पास मेट्रो ट्रेन है जिसके द्वारा हम बिजी शहरों में भी बहुत कम समय में यात्रा कर सकते हैं। हमारे पास एरोप्लेन है, हमारे पास पानी का जहाज है, रेलगाड़ियां हैं, बस हैं, यानी बहुत से ऐसे साधन हो चुके हैं हमारे पास जिसके माध्यम से हम लोग कम समय में ज्यादा दूरी तय कर सकते हैं, जबकि पहले हमें थोड़ी ही दूरी तय करने में काफी समय लग जाया करता था।
अब देखिए बच्चों, मनोरंजन के क्षेत्र में पहले नाटक हुआ करती थी, नौटंकी होती थी, कठपुतली का ये नृत्य हो रहा है, देखिए यहाँ पे नाटक हो रहा है। और आज हम लोग, आज हमारे पास टीवी है, ट्रांजिस्टर है, जिसके द्वारा हम सुन सकते हैं, टीवी के द्वारा हम देश विदेश की जानकारियाँ सुनने के साथ देख भी सकते हैं। इस तरीके से जो नई नई तकनीकी का जो प्रयोग होता जा रहा है वो विज्ञान के द्वारा ही संभव हो सका है। संचार के क्षेत्र में हम बच्चों देखेंगे, पहले हमें कोई सूचना देनी थी, किसी से कोई बात करनी होती है तो हम लोग क्या करते थे, संदेश वाहक को भेजते थे या डाक द्वारा वो सूचनाएं भेजते थे ताकि डाकिया फिर उनको पहुंचाया करता था और इसमें काफी समय भी लग जाता था। लेकिन आजकल आजकल क्या है, आजकल हम व्हाट्सएप के माध्यम से कोई बात लिखकर भेज सकते हैं, या टेलीफोन है हमारे पास, टेलीफोन है, मोबाइल है। मोबाइल में क्या हम जो जानकारियाँ चाहे जब चाहे जहाँ चाहे हम पूरी जानकारी देश विदेश की प्राप्त कर सकते हैं। टेलीफोन के माध्यम से हम बातचीत कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात इंटरनेट होता है जिसके माध्यम से हम विदेश में बैठे हुए लोगों से भी आसानी से बात कर सकते हैं। फिर इसके बाद आता है चिकित्सा। पहले चिकित्सा के क्षेत्र में हमारे पास सीमित साधन और सुविधाएं होती थी। वैद्य जी नाड़ी देकर दवाएं देते थे, जड़ी बूटियां देकर बनाते थे <clears throat> और चिकित्सा होती थी, लेकिन ना कहीं कोई ऐसा कमरा होता था ना कुछ होता था। लेकिन सुश्रुत नामक जो वैज्ञानिक थे, जो शल्य चिकित्सक थे, जिन्होंने ऑपरेशन जिसको हम बोलते हैं वो किया करते थे, चिकित्सा होती थी। लेकिन तब क्या होता था, तब ये नहीं पता चल पाता था कि व्यक्ति को क्या बीमारी है, और जब इलाज तभी होगा जब बीमारी पता चलेगी, और जब बीमारी पता नहीं चल पाती थी तो क्या होता था, अक्सर मृत्यु भी हो जाया करती थी। और आजकल क्या है, आजकल हमारे पास इतनी सुविधाएं है, देखिए लैब है, हम उसमें खून की जांच है, चाहे वो मलमूत्र की जांच सब हो सकती है। यहाँ पे देखिए किस तरीके से सिटी स्कैन हो रहा है, किस तरीके से नई नई प्रणालियां विकसित हो रही हैं। इन सब के माध्यम से क्या होता है कि डॉक्टर बहुत जल्दी पता लगा लेते हैं कौन सी बीमारी है और फिर उसका समुचित इलाज करते हैं। और जो आज जो है सिटी स्कैन हो या अल्ट्रासाउंड हो या एक्सरे मशीन के द्वारा ये सब काम बहुत आसानी से किए जा रहे हैं। अब देखते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में पहले हमारे पास क्या होता था, चाहे राजा हो या रंग, सभी लोग एक साथ जाते थे गुरुकुल में पढ़ाई करने के लिए और वहां से पूरी पढ़ाई खत्म करके ही वापस लौटते थे, जो परंपरागत था कि गुरुकुल में पढ़ाई करना है। लेकिन आजकल क्या है, हमारे पास ऐप है बहुत सारे, इंटरनेट है, एडुसेट हमारे पास वो, वो भी हमारी प्रणाली भी है। और साथ में हम जब कोविड का समय समय चला तो तुमने घर बैठकर भी <coughs> ऑनलाइन पढ़ाई की थी। और दीक्षा एक ऐसा ऐप है जिसके माध्यम से हम आ, हमारे पास सारी जितनी भी बुक्स हमारी चलती हैं कोर्सेज में वो सब उसमें है और उसकी हम पढ़ाई भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से <coughs> बहुत ज़्यादा उन्नति हुई है। और जो एडुसेट है ये चिकित्सा ही चिकित्सा का ही एक माध्यम है। इसके साथ ही हम देख सकते हैं किस तरीके से हमने अपने शिक्षा में प्रगति की है, सिर्फ विज्ञान की देन के माध्यम से ये संभव हो सका है। अब रक्षा के क्षेत्र में देखते हैं, पहले हम लोग भाला, तलवार, तीर, धनुष आदि इनसे सबसे युद्ध हुआ करते थे, लेकिन आज हमारे पास बंदूकें हैं, हमारे पास तोपें हैं, हमारे पास परमाणु बम हैं। इन सब के माध्यम से हम अपने अपनी सुरक्षा को मजबूत कर लिया है। पहले की तरह हम अब कमजोर नहीं रहे, हमारे पास इन सब चीजों की ताकतें मौजूद हैं।
इसी तरीके से अंतरिक्ष में पहले साधारण दूरबीन के माध्यम से हम लोग देखा करते थे, फिर दूरबीन आई, लेकिन आजकल क्या है, चाहे मौसम की जानकारी हो, चाहे अन्य कोई जानकारी करना, चाहे शिक्षा के क्षेत्र में भेजने जाने वाला उपग्रह जो अभी हमने पिछले अभी पिछली स्लाइड में देखा था एडुसेट, वो सब क्या चीजें, वो सब जो हमारी आधुनिक तकनीक है अंतरिक्ष में, जहाँ पर कृत्रिम उपग्रह भी स्थापित किए जाते हैं और वहां से हम जो है वहाँ की विभिन्न प्रकार की जो जानकारियां हैं वो भी हम प्राप्त करते हैं। तो ये सारी बातें हैं जो मैं विज्ञान के क्षेत्र में परंपरागत क्या तरीके थे और आज के आधुनिक क्या तरीके हैं, इसके माध्यम से बहुत अच्छे से हम उसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं बच्चों। अब बात आती है कि हमने इतनी तरक्की कर ली है, लेकिन इन सब तरक्की के पीछे जो विज्ञान से हमें इतनी सुविधाएं, इतने लाभ जो प्राप्त हो रहे हैं, तो उनके पीछे ऐसे कौन से कारण हैं जो हमारे अंदर समस्याओं को भी उत्पन्न कर रहे हैं, यानी हमारे जीवन को दुष्कर भी बना रहे हैं, वो कौन कौन सी हैं? सबसे पहले वायु प्रदूषण। वायु हमने हमने तरक्की कर ली, हमने बड़ी बड़ी मिलें स्थापित कर ली है, हम बड़े बड़े बसों से, ट्रकों से, मोटरसाइकिल से, कार से यात्रा करते हैं, लेकिन इस सब के बीच हम ये भूल जाते हैं कि हम उसमें से कितना पॉल्यूशन होता है, कितना देखिए धुआं निकल रहा है, वो सब वातावरण में मिल जाता है और इससे वायु प्रदूषण होता है, जिससे हमें विभिन्न प्रकार की बीमारियां भी हो जाती हैं, चाहे वो अस्थमा हो या टीबी हो, कुछ बहुत सारी बीमारियां उत्पन्न होती हैं। इसी के साथ ही देखिए यहाँ पर जल प्रदूषण है। जब जितना भी मलबा होता है, कचरा होता है, वो सब नदियों में बहा दिया जाता है। हम धार्मिक कार्य करते हैं, फिर उसका जो विसर्जित किया जाता है वो भी सब नदियों में ही जाता है, चाहे पॉलीथीन हो, चाहे कुछ हो, चाहे फैक्ट्रियों का मलबा हो, ये सब जाकर जल में ही गिराया जाता है। और उसी जल में क्या होता है, जानवर स्नान भी करते हैं, वो भी बहुत ज्यादा बीमार हो जाते हैं। तो इस तरीके से बहुत सारी ऐसी हानियां जो जल को प्रदूषित कर देती है, ऐसे बहुत सारे तरीके हैं। तो इन सबसे क्या होता है, हमारे हमारे लिए भयावह स्थिति उत्पन्न हो जाती है। अब यहाँ पर देखिए ध्वनि प्रदूषण, बड़े बड़े लाउड स्पीकर हैं, माइक लगते हैं, शादियां होती हैं, तो इस तरीके से क्या होता है कि ये सारी जो ध्वनियां होती हैं वो एक प्रदूषण उत्पन्न करती है जो हमारे कान को बहुत ज्यादा नुकसान देती है। इससे हमारे कान के पर्दे तक फट जाते हैं। बच्चे पढ़ रहे होते हैं एग्जाम में और कहीं माइक चल रहा होता है, लाउड स्पीकर है, कहीं रामायण हो रही है, कहीं शादी हो रही है, तो इस तरीके से उनका मन भी एकाग्र नहीं हो पाता। और बाकी जो बूढ़े लोग हमारे होते हैं, एजेड लोग होते हैं, उनके भी हार्ट पर बुरा असर पड़ता है। तो इस तरीके से ध्वनि प्रदूषण भी बहुत ज्यादा हानिकारक होता है। इसके साथ ही मृदा प्रदूषण जो होता है वो जो आज हम लोग पहले हम लोग खेती करते थे तो गोबर की खाद वगैरह ये सब इस्तेमाल करते थे, लेकिन आज हम लोग कीटनाशक दवाओं का इस्तेमाल करते हैं, यूरिया का इस्तेमाल करते हैं। तो ये सब चीजें क्या होती है, ये पृथ्वी की जो ऊपरी लेयर है उसको नुकसान पहुंचाती है, वहां की मृदा यानी जो मिट्टी उसको खराब कर देती है और मृदा प्रदूषण को जन्म देती है। इसके साथ ही बच्चों भू स्तर, भूजल स्तर का नीचे खिसक जाना, यानी ज्यादा जब हम जल का इस्तेमाल करते हैं, जल का दोहन करने लगते हैं, तो इस तरीके से क्या होता है कि देखिए कुएं का है जल देखिए कितना नीचे चला गया है, यहाँ पर देखिए खोखला हो रहा, सूखी पड़ी जा रही है जमीन, पृथ्वी चिटकी जा रही है, तो भू स्तर जो है, जल स्तर है, वो धीरे धीरे नीचे खिसकता जाता है। इसी के साथ देखिए बच्चों रेडियोधर्मी विकिरण, जो बड़े बड़े हमारे रेडियो एक्टिव तत्व जो होते हैं, जब उनका विखंडन होता है तो इससे भी बहुत ज्यादा नुकसान होता है हमारे जीवन के लिए और हमारे जीवन को बहुत ज्यादा कष्ट पहुंचता है इससे।
साथ ही देखिए परमाणु ऊर्जा, जो परमाणु बम बनाए जा रहे हैं, जब इनका हम अनुचित प्रयोग कर देते हैं, अगर हम उसको कायदे से उपयोग करते तब तो वो ठीक है, लेकिन जब उसका अनुचित हिरोशिमा और नागासाकी पर जब बम गिराए गए तो कितने ही लोग, तुरंत ही लाखों लोग की मृत्यु हो गई थी और जो बच्चे भी उनकी ये दशा आप देख रहे हैं चित्र के माध्यम से, ऐसी ऐसी दशाएं हुई तो कई पीढ़ियों तक उनकी जो बच्चे होते थे वो सब किसी ना किसी चीज से विकलांग हुआ करते थे या कोई ऐसी उन्हें समस्या होती थी, मतलब पूर्ण रूप से वो स्वस्थ नहीं होते थे। तो परमाणु ऊर्जा का भी अनुचित प्रयोग करने से हमारा जीवन जो है भयावह बन जाता है। साथ ही अब हम बात करते हैं ओजोन परत। देखते हैं बच्चों ओजोन परत क्या है। ओजोन परत वो परत होती है जो पृथ्वी को चारों ओर से घेरे रहती है और ये जो परत होती है उसके विशेष लक्षण होते हैं। यहाँ पर आपको देखिए, सबसे पहले ओजोन जो होता है वो ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से मिलकर बनी गैस होती है, जिसको हम लोग इसका फार्मूला होता है O three. इसके साथ ही वायुमंडल में इसकी मात्रा बहुत कम पाई जाती है, दशमलव जीरो टू परसेंट पाई जाती है। साथ ही समुद्र तल से इसकी तीस से बत्तीस किलोमीटर की ऊंचाई पर सांद्रता अधिक होती है। तीखी गंध वाली गैस है और साथ ही पराबैंगनी किरणों का अवशोषण करना, इन जो ये ओजोन परत का जो काम होता है, सबसे महत्वपूर्ण कार्य होता है कि वो पराबैंगनी सूर्य से निकलने वाली जो पराबैंगनी किरणों का अवशोषण कर लेती है और उस निचले वायुमंडल में ये खतरनाक है, यानी पृथ्वी से जितने पास होगी खतरनाक है, लेकिन ऊपर परत, जब ऊपरी परत में जो ये पाई जाती है वहां पर ये जीवन को बचाने का काम करती है, क्योंकि पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है, जिससे <coughs> सूर्य से आने वाली जो हमारे हानिकारक जो किरणें होती है वो हम तक नहीं पहुंच पाती है और हमें स्किन बीमारियों से भी बहुत ज्यादा वो बचाती हैं। तो अब हम आगे देखते हैं बच्चों कि किस तरीके से ये यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये नीला नीला जो आपको ये छिद्र दिखाई दे रहा है वो ओजोन परत में छिद्र है। आइए समझते हैं कि इसको ये किस तरीके से है। यहाँ पर देखिए बच्चों के रेफ्रिजरेटर और एयर कंडीशनर में जो गैस प्रयुक्त होती है, यानी रेफ्रिजरेटर और एयर कंडीशनर में जो गैसों का प्रयोग होता है वायुमंडल में वो क्लोरोफ्लोरोकार्बन की मात्रा में वृद्धि हो जाती है, जिससे ये परत में जो है छिद्र हो जाता है इस, इसकी परतों में। अब यहाँ पर बच्चों हम देखते हैं कि किस तरीके से ये छिद्र बनता है और कैसे इसको हम जो है देख सकते हैं कि किस तरीके से इसका निर्माण होता है। यहाँ पर बच्चों हम देखते हैं कि कैसे होता है। एक तरीके से ये ओजोन परत को समझने के लिए हम बच्चों यहाँ पर जो है आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से होता है। यहाँ पर देखिए आप बहुत अच्छे से, ये देखिए जो अंटार्कटिका के ऊपर आपको पीछे पीछे दिख रहा है, यही जो नीला दिखाई दे रहा है, और ये इस तरीके से जो ये छिद्र होता है जो बनता चला जा रहा है, इसका शेप देखिए बढ़ता ही जा रहा है और ये घट नहीं रहा है। तो ये किस तरीके से हो रहा है ये आप यहाँ पर चित्र के माध्यम से अच्छे से देख सकते हैं बच्चों। देखिए कैसे ये नीला रंग का जो छिद्र होता है जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर। अब हम इसी के साथ बच्चों आगे देखते हैं।
हमारी स्लाइड यहीं पर खत्म होती है बच्चों। और इससे पहले कि हम लोग यहाँ पर इसको खत्म कर दें इस वीडियो को, आज हम देखते हैं बच्चों कि किस तरीके से कौन सी ऐसा कोड है जो आपको समझना है। अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा कही हुई ये बात है कि failure is success in progress. कभी-कभी हम जब कोई काम करते हैं, चाहे वो पढ़ाई का हो या कोई अन्य काम, तो हम उसमें सफल नहीं हो पाते, लेकिन वो असफलता हमारे लिए पूरे जीवन की नहीं होती। वो असफलता वो असफलता हमें एक अनुभव देती है, हमें एक एक्सपीरियंस देती है, जो हमारी आगे की सफलता में हमारे लिए सहायक होती है, हमारी उन्नति उससे बढ़ती है। तो कभी भी कोई भी फेलियर को या जिस किसी हम किसी काम में हम असफल हो जाते हैं तो हमें वो अपना आखिरी नहीं समझना चाहिए, हमें उससे सीख लेकर आगे बढ़ना है, तभी हम अपनी उन्नति कर सकते हैं और सफलता के मार्ग में एक नया मुकाम हासिल कर सकते हैं। तो बच्चों समाप्त करते हैं इस वीडियो को, और आप इस वीडियो को अगर आपको समझ में आया हो, आपको अच्छा लगता हो ये चैनल, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिए ताकि आपकी तरह अन्य बच्चे भी इसका लाभ उठा सके। तो Thank You बच्चों।